भाई मैं पढ़ना तो चाहता हूँ पर मन ही नहीं लगता। जब भी मैं पढ़ने बैठता हूँ ध्यान इधर उधर भटकता है। जैसे तैसे करके मैं खुद को समझा बुझा कर अगर बैठ भी जाता हूँ तो इतने लंबे लंबे क्वेश्चंस को देख के, इतने लंबे लंबे सवाल को देख के मेरा मन ही नहीं करता। मन करता है कि कल पढ़ लूँगा, अभी मूड नहीं बन रहा। यार कल पढ़ लूँगा ना, अभी मूड तो बन ही नहीं रहा तो पढ़ूँ कैसे। तो भाई सुन, तू इंतजार करते रहा अपने मूड सही होने का और तू बस जीवन में इंतजार ही करता रह जाएगा और बाजी मार जाएगा वो लोग जो तुझ पे हंसा करते हैं। वो सही कहते थे कि तू कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि तू अभी भी अपने मूड पे डिपेंडेंट है, अभी भी तू अपने मूड पे डिपेंडेंट है, इसलिए तू कुछ नहीं कर पाएगा। सही कहते थे वो लोग। तो यार सुन, एक बात सुन यार, एक बात याद रखना, ये दिन गुजर गया ना तो फिर कभी वापस नहीं आने वाला। चाहे तू कितना भी रो ले, वो दिन कभी नहीं आएगा। यही समय है उसको बतलाने का कि तू क्या चीज है, तू क्या कर सकता है। उसको अपनी औकात दिखा दे और तू क्या कर सकता है तू अपनी औकात दिखा दे। मैं एक बात बोलूं, आपको खुश होना चाहिए कि आपके पास एक अच्छा मौका है इस दुनिया को बतलाने का कि तुम क्या चीज हो, तुम क्या कर सकते हो। तो बस अब और नहीं, तू खुद से ये वादा कर कि अब जो भी हुआ उस पर रोएगा नहीं। पूरे साल मस्ती की, कोई बात नहीं। हर वक्त अपना कीमती समय बर्बाद किया, कोई बात नहीं। पूरे साल ऐसे ही करके बीत गया, कोई बात नहीं। पर अब से तू पढ़ेगा, अब से तू मेहनत करेगा, दिन रात एक कर देगा अपने सपनों के पीछे। तू बस अपना मूड सही होने का ब-, इंतजार नहीं करेगा, अपना मूड सही होने का अब तू इंतजार नहीं करेगा। खुद की तरक्की में इतना वक्त लगा दो कि दूसरों को बुराई करने का वक्त ही ना मिले। तो आपको आप नीचे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ऐसी वीडियोस और भी मिलती रहेगी।